Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ khasta mathri की रेसिपी, जिसे बनाना काफ़ी आसान है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। इस वीडियो में मैं आपको दो तरह की mathri बनाना बताने वाली हूँ, तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। mathri बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है प्लेट और अभी इसमें हम डाल देते हैं एक कटोरी Maida, एक चम्मच Kalonji, आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फिर इसे आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। फिर आप इसमें डाल दीजिए दो चम्मच Refined Oil और इसे भी हम हाथों से अच्छी तरीके से मसल लेते हैं ताकि तेल जो है वो पूरे आटे में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए और बाइंडिंग तैयार होना चाहिए। ये देखिए बाइंडिंग तैयार हो रहा है, इसका मतलब हमने जो तेल डाला था वो परफेक्ट है। और अभी इसमें हम डाल देते हैं पानी। पानी आपको थोड़ा-थोड़ा करके डालना है और डो जो है वो तैयार करना है। आप पूड़ी बनाते हो उसी तरीके का आपको टाइट आटा जो है वो लगाकर तैयार करना है। आटा हमने लगाकर तैयार कर लिया है। तो अभी इसे हम तीन पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं। पहला भाग उठाइए और इसे आप रोटी की तरह पतला सा बेल लीजिए। mathri को आप एक दो महीने के लिए स्टोर करके एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं। mathri खाना सभी को काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी होता है। जब कभी भी आपका चाय के साथ कुछ हल्का फुल्का खाने का मन करे और आपको बनाने के लिए बहुत ही कंटाल आ रहा है तो आप mathri खा सकते हैं जो आपने स्टोर करके रखा है। रोटी की तरह हमने बेल लिया है, तो अभी इसमें हम डाल देते हैं दो चम्मच तेल और इसे आप हाथों से अच्छी तरीके से फैला लीजिए और फिर सूखे आटे से आपको डस्ट करना है और आपको इस तरीके से टाइट जो है वो रोल करना है। आप भाकरवाड़ी बनाते हो उसी तरीके से आपको रोल करना है। ये देखिए हमने अच्छी तरीके से रोल कर लिया है। तो अभी इसे हम चाकू की हेल्प से कट कर लेते हैं। ये देखिए सारी mathri जो है वो हमने कट कर लिया है और अंगूठे की हेल्प से आपको इस तरीके से प्रेस करना है। सारी mathri जो है वो हमने बनाकर तैयार कर लिया है। तो अभी इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तेल हमने रखा था गर्म होने के लिए और तेल भी जो है वो अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। तो अभी हम एक एक करके सारी mathri जो है वो फ्राई कर लेते हैं। और गैस का फ्लेम आपको स्लो मीडियम पे रखना है और दोनों साइड से आपको उलट पुलट कर अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है।
इसका जो कलर है वो हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है, तो अभी इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। पहले डिज़ाइन की mathri हमने बनाकर तैयार कर लिया है, तो अभी इसे हम आपको तोड़कर बताते हैं कितना खस्ता हमारा mathri जो है वो बनकर तैयार हुआ है। और अभी हम दूसरा डिज़ाइन आपको बताते हैं। और थोड़ा सा आटा आप हाथ में उठाइए और इस तरीके से आपको रोल करना है और फिर हाथों से हल्का सा प्रेस कीजिए और सूखा आटा लगाइए और रोटी की तरह आपको इसे पतला सा बेलना है। रोटी की तरह हमने बेल लिया है, तो अभी इसमें हम डाल देते हैं दो चम्मच तेल और इसे आप हाथों से अच्छी तरीके से फैला लीजिए और फिर सूखे आटे से आपको डस्ट करना है और आपको इस तरीके से टाइट जो है वो रोल करना है। और इसे आपको थोड़ी-थोड़ी दूरी पर कट करना है। ये देखिए सारी mathri जो है वो हमने कट कर लिया है। फिर इसे भी आपको थंब की हेल्प से हल्का सा प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद आपको पूड़ी की तरह इसे बेलना है। ये देखिए कितना पतला हमने बेला है। तो अभी इस पे हम लगा देते हैं तेल। इस तरीके से तेल लगाने के बाद आपको फोल्ड करना है। एक फोल्ड हमने लगा दिया है, तो अभी इस पे हम लगा देते हैं तेल और इसे भी दूसरी तरफ से फोल्ड कर लेना है। ये देखिए कितना पतला हमने बेला है। हम पराठा बनाते हैं उसी डिज़ाइन का हम mathri बना रहे हैं। सारी mathri जो है वो हमने बनाकर तैयार कर लिया है, तो अभी इसे हम fry कर लेते हैं। और गैस का फ्लेम आपको स्लो मीडियम पे रखना है और दोनों साइड से आपको उलट पुलट कर अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक fry करना है। इसका जो कलर है वो हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है, तो अभी इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए दूसरी डिज़ाइन की mathri भी हमारी बनकर तैयार है। इसे भी हम आपको तोड़कर बताते हैं कितना खस्ता हमारा mathri जो है वो बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए दोनों डिज़ाइन की mathri जो है वो बनकर तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।